Hello everyone, welcome back to my channel tips and stitch by Eram. आज की इस video में मैं आपके मैं आपको बहुत ही अच्छा एक Designer kurti stitch करना बताऊंगी। ये कुर्ती अभी बहुत ही फैशन में है, तो ये देखने में बिल्कुल फ्रॉक के जैसा लगता है, लेकिन इसके दोनों साइड स्लिट होती है, यानी कि दोनों साइड से कट कटा हुआ होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप फ़ोटो में स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा। इस तरह से यहाँ से देखिए, कमर यहाँ पे कमर के पास चून बना हुआ है, लेकिन साइड से इसका कटा हुआ है, यानी कि ये कुर्ती के जैसा है, चून वाली कुर्ती है, ठीक है। तो आज ये आज मैं आपकी इस, इसकी कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो सबसे पहले आप इसको समझने के लिए मेज़रमेंट समझ लीजिए। इस तरह से कुर्ती का हमारा डिज़ाइन है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक फुल लेंथ है, यहाँ कमर के पास चून बना हुआ रहेगा। उसके बाद यहाँ पर दो टक्स लगाना और यहाँ पर स्लीव्स है, स्लीव्स में स्लीव्स में भी हम चून वाला स्लीव्स बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पर हमारा जो थोड़ा दूर stitch किया रहेगा कमर से लेकर नीचे तक हिप के पास, उसके बाद फिर हमारा खुला रहेगा। अब आप मेज़रमेंट समझ लीजिए। कुर्ती की लेंथ है 44 इंच, उसमें हम दो इंच प्लस करेंगे सिलाई के लिए। शोल्डर है 13 इंच, उसका हम हाफ करेंगे तो आ जाएगा 6.5 इंच। नेक की विड्थ यानी कि चौड़ाई है 2.5 इंच, नेक की लेंथ है 6 इंच और बैक की 4 inch, arm hole 6.5 inch. ये वाला जो आर्म होल है इसे हम आर्म होल बोलते हैं, वो है 6.5। अब चेस्ट है 36, तो उसका चौथा भाग हमारा हो जाएगा 9 इंच, उसमें हम 2.5 इंच यानी कि 2.5 इंच हम सिलाई मार्जिन के लिए ऐड करेंगे, क्योंकि हमें टक्स लगाना है इसलिए हम थोड़ा सा मार्जिन ज़्यादा लेंगे। और हमारा वेस्ट है 32, उसका चौथा भाग हो जाएगा 8 इंच, उसमें हम 2.5 इंच प्लस करेंगे। और कुर्ती का योक लेंथ यानी कि शोल्डर से लेकर कमर तक हमारा योक कितना आ रहा है 16 इंच, उसमें हम 1 इंच प्लस करेंगे सिलाई के लिए तो 17 इंच आएगा, ठीक है। आप अपना ले शोल्डर से लेकर आपको जहाँ पर चून लगाना है, वेस्ट जहाँ पर है उस वहाँ से वहाँ तक आप मेज़रमेंट कर लीजिएगा। उसके बाद अब आप यहाँ समझिए अच्छे से, ठीक है। 46 इंच हमारी कुर्ती की फुल लेंथ है, उसमें हम 17 इंच माइनस करेंगे, ठीक है। यानी कि हमारा जो ऊपर का योक होगा, यानी कि योक जो है उसे हम अलग कटिंग करेंगे, ठीक है। हम कुर्ती की कटिंग दो भाग में करेंगे, तो इसलिए हम सबसे पहले ऊपर का अलग मेज़रमेंट लेंगे और नीचे का अलग।
ऊपर का हम सेवनटीन इंच का काटेंगे, उसमें माइनस कर देंगे फोर्टी सिक्स में, तो कितना आएगा ट्वेंटी नाइन इंच। तो हमें ऊपर का सेवनटीन इंच काटना है, नीचे का ट्वेंटी नाइन इंच का, अलग अलग दो भाग में काटना है। आपको हम स्लीव्स का लेंथ नापेंगे और लेंथ नापने के बाद हमें फ्रिल कितना दूर लगाना है उसे नापेंगे, ठीक है। स्लीव लेंथ है नाइनटीन इंच, उसमें हम पाँच इंच का फ्रिल लगाएंगे तो हम उसमें फाइव इंच माइनस कर लेंगे तो फोर्टीन इंच आएगा। टोटल स्लीव लेंथ नाइनटीन इंच का है। शोल्डर से लेकर एल्बो तक हम फोर्टीन इंच रखेंगे, उसमें वन इंच प्लस करेंगे फिफ्टीन इंच आ जाएगा। और चून के लिए हम फाइव इंच लेंगे, उसमें वन इंच प्लस करेंगे तो हमारा सिक्स इंच के लिए सिक्स इंच चून के लिए काटेंगे, ठीक है। स्लीव्स भी हमें दो भाग में काटना है। नीचे वाला मेज़रमेंट में आप ध्यान नहीं दीजिएगा, वो गलत है। अब आप कटिंग देख लीजिए, ठीक है। सबसे पहले ये देखिए, ये लगभग दो मीटर कपड़ा है, कॉटन का है, प्रिंटेड कपड़ा। अब हम इसकी कटिंग करते हैं, ठीक है। लेंथ वाइज डबल फोल्ड किया हुआ है, ठीक है। तो इसका अरज काफ़ी ज़्यादा है कपड़े का। मैं आपको अरज नाप कर बता देती हूँ कि कपड़े का अरज कितना है। लगभग कपड़े का अरज फोर्टी फोर इंच है, ठीक है। वैसे आप कोई कपड़ा लेते हैं मार्केट से तो फोर्टी इंच ही अरज रहता है, लेकिन इसमें फोर्टी फोर इंच है। तो सबसे पहले हम कपड़े को खोल लेंगे, ठीक है। हमारा दो मीटर कपड़ा है, हम इसे खोल लेंगे। खोलने के बाद हम लंबाई की तरफ से इसे फोल्ड करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम ऊपर का भाग निकालेंगे, अपनी चोली यानी कि ऊपर का भाग। ऊपर वाला भाग निकालने के लिए हम क्या करेंगे, बस्ट के अनुसार हम कपड़े को फोर फोल्ड करेंगे। बस्ट कितना था, छत्तीस था, उसका चौथा भाग होगा नाइन इंच। तो नाइन इंच में हम टू पॉइंट फाइव इंच प्लस करेंगे तो हमारा आ जाएगा ग्यारह पॉइंट फाइव, ठीक है। तो हम ग्यारह यानी कि साढ़े ग्यारह इंच के हिसाब से हम कपड़े को चार फोल्ड करेंगे, ठीक है। चार फोल्ड करने के बाद अब हम अपनी लंबाई नापेंगे ऊपर से, ठीक है। लंबाई हमारा कितना है, सेवनटीन इंच, ठीक है। सिलाई मार्जिन लेते हुए सेवनटीन इंच पर हम निशान लगाकर सीधी निशान को मिला लेंगे। इस तरह से आप स्केल से भी मिला सकते हैं, जिससे आपका लाइन अच्छे से मिल जाएगा। अब हम नेक के लिए निशान लगाएंगे। नेक का निशान हम टू पॉइंट फाइव पे लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद नेक की लेंथ हम रखेंगे सिक्स इंच। फिर हम सिक्स इंच पर निशान लगाकर इस तरह से बॉक्स बना लेंगे। उसके बाद फिर हम गोल शेप दे देंगे, ठीक है।
अब हम अपने शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो शोल्डर के लिए हम चार इंच लेंगे। हमारा शोल्डर कितना था? थर्टीन, तो उसका हम हाफ किए थे तो कितना आया था? सिक्स पॉइंट फाइव। तो उसी तरह हम टू पॉइंट फाइव उसमें नेक के लिए ले लेंगे, जो बचेगा शोल्डर के लिए। अब हम आर्म होल के लिए सिक्स पॉइंट फाइव लेंगे। लेने के बाद इस तरह से मिलाएंगे। मिलाने के बाद हम हाफ इंच का ऊपर में शोल्डर डाउन का शेप दे देंगे। अब हम आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाएंगे और इस तरह से गोल शेप दे देंगे। और एक निशान हम डेढ़ इंच पर लगाएंगे पीछे के लिए। फ्रंट के लिए हम एक एक इंच पर निशान लगाएंगे और बैक के लिए डेढ़ इंच पर। इस तरह से निशान को मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब हमारा जहाँ पर आर्म होल ख़त्म हुआ है वहाँ पर हम अपनी बस्ट का निशान लगाएंगे। तो बस्ट छत्तीस था तो उसका चौथा भाग नाइन इंच पे हम इस तरह से निशान लगाएंगे। अब जहाँ पर हम लेंथ का निशान लगाएं वहाँ पर अपनी वेस्ट का निशान लगाएंगे। तो वेस्ट है बत्तीस तो उसका चौथा भाग हो जाएगा एट इंच। एट इंच पर निशान लगा के इस तरह से हम निशान को तिरछा मिला लेंगे, ठीक है। बस्ट से वेस्ट तक मिला लीजिए। उसके बाद आप एक्स्ट्रा सिलाई के लिए ले लीजिए टू पॉइंट फाइव इंच और उसे भी इस तरह से तिरछा मिला लीजिए। मिलाने के बाद अब आप इसकी कटिंग कर लीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर करिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली Video सबसे पहले आपके पास पहुंचे। इस तरह से हम मार्क किए उसी तरह से कटिंग करेंगे, लेकिन आर्म होल का कटिंग हम सबसे पहले डेढ़ इंच वाले निशान पे करेंगे, ठीक है। अब हम शोल्डर डाउन का कटिंग करेंगे। उसके बाद हम अंदर वाला पल्ला एक पार्ट निकाल लेंगे। निकालने के बाद अब हम फ्रंट पार्ट का जो एक इंच पर शेप दिए थे उसे हम कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब हम अपनी नेक की कटिंग कर लेंगे। फ्रंट पार्ट का नेक कटिंग हो जाने के बाद हम बैक पार्ट का नेक कटिंग करेंगे। बैक पार्ट का नेक हम फोर इंच पर फोर इंच का फोर इंच पर देंगे, ठीक है। तो हम फोर इंच का इस तरह से बॉक्स बनाकर गोल शेप देकर हम बैक पार्ट बैक पार्ट का नेक कटिंग कर लेंगे। अगर आपको दोनों तरफ का नेक सेम चाहिए तो आप एक साथ कटिंग कर सकते हैं। अब जो हमारा कपड़ा बचा हुआ था जितना भी लेंथ वाइज, उसे हम इस तरह से जिधर से हम निकाले थे अपना ऊपर वाला पार्ट उसी तरफ से हम सबसे पहले अब स्लीव्स को निकाल लेंगे, ठीक है। बचे हुए पार्ट को हम इस तरह से फोर फोल्ड करेंगे। फोर फोल्ड करने के बाद फिफ्टीन इंच पर इस तरह से निशान लगाएंगे क्योंकि हमें ऊपर से ले अपना शोल्डर से लेकर एल्बो तक फोर्टीन इंच है, उसमें एक इंच सिलाई के लिए प्लस करेंगे। अब इस तरह से हम अपने आर्म होल को नापेंगे, ठीक है, राउंड शेप में नापने नाप कर देखेंगे कितना आ रहा है। तो हमारा दस इंच आ रहा है, तो हमारा थोड़ा सा अगर कपड़ा कम होगा तो हम बाद में कपड़ा जॉइंट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें स्लीव्स इतना ही कपड़ा में निकालना है, बाद में जो घटेगा उसे हम जॉइंट कर लेंगे, क्योंकि नीचे वाला जो कपड़ा बचा है उस उसको हम फ्रिल के लिए यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर उसमें से हम कपड़ा निकालेंगे तो हमारा फ्रिल के लिए कपड़ा कम पड़ जाएगा। अब इस तरह से हम नाप के देखें तो हमारा एट इंच आ रहा है, तो हमारा दो इंच कपड़ा कम पड़ रहा है। अब हम इस तरह से बंद खुले भाग की तरफ तीन इंच पर निशान लगाकर इस तरह से सेम तिरछा मिला लेंगे। तिरछा मिलाने के बाद ऊपर से इस तरह से गोल शेप दे देंगे। गोल शेप देने के बाद हम अपने बॉटम का निशान लगाएंगे, ठीक है। फाइव इंच है तो हम एक इंच सिलाई के लिए ले लेंगे। सिक्स इंच पर सिक्स इंच पर हम निशान लगाएंगे, फिर इस निशान को हम तिरछा मिला लेंगे। मिलाने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद हम थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा लेंगे दो इंच का, उसके बाद हम उसे ऊपर में जॉइंट करेंगे, ठीक है। अब इस तरह से हमारा ऊपर वाला दोनों पार्ट कटिंग हो गया है। अब हम इसे नापेंगे, ठीक है। वेस्ट के पास इस तरह से नापिए कि कितना आ रहा है, तो हमारा इस तरह से बीस इंच आ रहा है, ठीक है, बीस इंच। तो हम लगभग कपड़ा लेंगे पैंतीस इंच, यानी कि हम इसमें पंद्रह इंच प्लस करेंगे, ठीक है। पैंतीस इंच लंबा हम कपड़ा लेंगे, यानी कि पैंतीस इंच चौड़ा, यानी कि चौड़ाई में हम पैंतीस इंच लेंगे और लेंथ तो हमको आपको पता ही है ट्वेंटी नाइन इंच रखेंगे। तो इस तरह से जो कपड़ा बचा हुआ है वो बचा हुआ कपड़ा जितना लेंथ आ रहा है पूरा हम ले लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ से मैं नाप कर भी आपको दिखा देती हूँ। इस तरह से हम यहाँ से नापेंगे तो ऊपर से हमारा लगभग ट्वेंटी नाइन इंच बच रहा है, जितना हमें चाहिए था उतना ही हमें कपड़ा मिल गया, ठीक है। अब हम बस क्या करेंगे, इसे जो कपड़ा आ रहा तिरछा है उसे हम बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद उसके बाद हम पैंतीस इंच नाप कर दो दो भाग में कपड़े को काट लेंगे, ठीक है। दो पीस हम कपड़ा पैंतीस पैंतीस इंच चौड़ा और ट्वेंटी नाइन इंच लंबा हम दो पीस कपड़ा काट कर निकाल लेंगे। हम अपना स्लीव्स के लिए समझ लेते हैं। ये देखिए स्लीव्स में जितना कपड़ा कम होगा हम वहाँ पे इसे ऊपर की तरफ जॉइंट करेंगे, क्योंकि हमें थोड़ा सा कपड़ा ऊपर की ही तरफ कम पड़ेगा। अब हमारा यहाँ पर फिफ्टीन इंच आ रहा है लेंथ इसका, ठीक है। अब हमें फाइव इंच का इसमें फ्रिल लगाना है।
जिससे कि हम ऊपर वाला तो हमारा फिफ्टीन इंच आ रहा है, लेकिन आधा आधा इंच ऊपर सिलाई के लिए आधा इंच नीचे सिलाई में चला जाएगा तो फोर्टीन इंच हो जाएगा। और फाइव इंच का हम इसमें फ्रिल ऐड करेंगे तो नाइनटीन इंच का हमारा स्लीव्स रेडी हो जाएगा। इस तरह से हम थोड़ा सा कपड़ा हम साइड से निकाल लिए थे अपने फ्रिल के लिए, तो हमारा देखिए हमारा स्लीव्स का बॉटम कितना है, सिक्स इंच है, ठीक है। तो हम इस तरह से इस तरह से हम दो पीस कपड़ा दोनों स्लीव्स के लिए निकाल लेंगे। तो इसकी हम कपड़ा कम है इसीलिए हम ज़्यादा इसकी चौड़ाई नहीं रखेंगे, हम हल्का हल्का चून बनाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा कपड़ा एक तरफ कम पड़ रहा है तो हम इसमें जॉइंट कर लेंगे। जितना आपका स्लीव्स का बॉटम है उसका, यानी कि आपका एक तरफ का सिक्स इंच है ना, तो इस हिसाब से आप लगभग उसका तीन गुना, यानी कि उसका तीन गुना यानी कि अठारह इंच, ठीक है। उसमें हम एक दो इंच प्लस कर लेंगे, इस हिसाब से हम बीस इंच कपड़ा ले लेंगे, ठीक है, लंबाई में, और चौड़ाई तो सिक्स इंच रहेगा। अपने कुर्ती का नेक को कंप्लीट करेंगे। नेक के लिए हम नेक में हम पाइपिंग लगाएंगे रेड रंग का। तो रेड रंग का हम उरेब पट्टी काट कर रेडी रख लिए हैं। रेडी करने के बाद हम उरेब पट्टी को इस तरह से उरेब पट्टी को हम डबल फोल्ड करेंगे, ठीक है। डबल फोल्ड करने के बाद डबल फोल्ड करने के बाद हम इस तरह से सूट के अपनी सीधी तरफ, ठीक है, सीधी तरफ हम अपने इस तरह से नेक को नेक के सीधी तरफ उरेब पट्टी को रखेंगे। डबल फोल्ड करके उसके बाद फिर हम इस तरह से पूरे में गोल शेप में आप हम बैठा कर उरेब पट्टी को सिलाई कर देंगे। बंद भाग अंदर की तरफ रखिएगा, ठीक है, यानी कि बंद भाग आपका अंदर की तरफ रहेगा और आपका जो खुला वाला भाग है उरेब पट्टी का वो आपका इस तरफ रहेगा। इस तरह से बैठाकर पूरे में सिलाई कर लीजिए। उरेब पट्टी इसलिए हम यूज़ करते हैं क्योंकि इससे गला बहुत ही अच्छा बनता है। अब एक्स्ट्रा कपड़ा को काट कर निकाल लीजिए। निकालने के बाद अब हम इस तरह से पीछे की तरफ पलटेंगे। पलट कर आपको जितना चौड़ा पाइपिंग रखना है उस हिसाब से इस तरह से कपड़ा को हल्का सा घसका लीजिए। घसकाने के बाद आप इसके ऊपर किनारे पर एक सिलाई लगा लीजिए। Video थोड़ा ठीक से नहीं बन पाया इसलिए आपको अच्छे से समझ में नहीं आ रहा होगा, थोड़ा उल्टी तरफ से Video बन गया है, लेकिन आप अच्छे से देख कर समझ लीजिए। मैं आपको बोल कर अच्छे से समझा दे रही हूँ। इस तरह से हम पूरे में सिलाई लगा लेंगे। लगाने के बाद अब हम अपने गले को पीछे की तरफ पलटेंगे। पलट कर जो हमारा पाइपिंग वाला कपड़ा है उसे हम हल्का हल्का अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके हम इस तरह से पूरे में गोल शेप में इस तरह से बैठाते हुए हम इस पर सिलाई लगा लेंगे, जिससे हमारा मार्जिन वाला भी कपड़ा अच्छे से बैठ जाए।
बैठ जाने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसके बीचों बीच आठ इंच का निशान लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पर हम Potli button और पाइपिंग लगाएंगे, पाइपिंग विथ Potli button, ठीक है। तो आपको जितना दूर तक आपको Potli button बनाना है आप अपने हिसाब से उतना काट लीजिए। हम आठ इंच हम लंबा इस तरह से नेक के बीचों बीच निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इसके बीचों बीच कटिंग करने के बाद हम क्या करेंगे, दो पीस दो पीस और रेड रंग का हम कपड़ा लेंगे, ठीक है। और इसकी लंबाई हम टेन इंच रखेंगे, ठीक है, दो इंच एक्स्ट्रा रखेंगे और इसकी चौड़ाई हम दो इंच लेंगे, ठीक है। इसी तरह से दो पीस पट्टी आप काट कर रेडी कर लीजिए। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, सूट की सीधी तरफ, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर की तरफ कपड़ा एक्स्ट्रा फोल्ड करते हुए हम इस तरह से उल्टी उल्टी तरफ से, यानी कि हम उल्टी तरफ से सिलाई करेंगे, लेकिन हमारा जो बंद भाग है वो सूट के सीधी तरफ रहना चाहिए, ठीक है। इस तरह से हम रख कर इसके ऊपर उल्टी तरफ से हम इस तरह से सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाएंगे, उसके बाद हम Potli button अपना बनाकर रेडी रख लेंगे। Potli button आपको कैसे बनाना है वो Video देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक लगा दूँगी, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। एक रेड और एक क्रीम का कॉम्बिनेशन मिलाते हुए इस तरह से Potli button को रखेंगे। रखने के बाद इस तरह से सूट वाला कपड़ा उसके ऊपर रखेंगे। Potli button का मुंह आपको अंदर की तरफ रखना है, ठीक है। इस तरह से आपको Potli button बैठाने बैठाते जाना है और उसके ऊपर धीरे धीरे सिलाई लगाना है। सबसे पहले मैं एक रेड रंग का लगाऊंगी, उसके बीच में क्रीम कलर का, फिर एक रेड रंग का, फिर थोड़े से दूर पे फिर रेड रंग का, फिर उसके बीच में क्रीम कलर का, फिर उसके बाद एक रेड रंग का। इस तरह से हम तीन तीन करके थोड़े थोड़े दूर में Potli button को बैठाएंगे। इस तरह से बैठा लीजिए। बैठाकर इस तरह से सीधी सिलाई लगा लीजिए। इस तरह से पूरे में सिलाई लगाकर हम सिलाई को रोक लेंगे। अब हम दूसरा वाला अपना रेड वाला कपड़ा लेंगे, पाइपिंग वाला, जो हमें दूस, दूसरी तरफ लगाना है, उसे हम क्या करेंगे, इस तरह से हल्का सा कपड़ा अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इस तरह से हम उसे भी बैठाएंगे। जैसे हम आगे वाले में बैठाए थे ठीक उसी तरह हमें, जैसे हम एक साइड बैठाए थे ठीक उसी तरह दूसरे साइड भी हम बैठाएंगे, ठीक है। आगे की तरफ हम रखेंगे, आगे की तरफ बैठा कर इस तरह से हम पूरे में सिलाई लगा लेंगे, ठीक है। तो एक तरफ आपका Potli button के साथ रेडी हो गया और एक तरफ सिंपल इसी तरह हम कपड़ा लगाकर सिलाई कर लेंगे। अब सिलाई करने के बाद क्या करेंगे, हम अपने सूट को सीधा तरफ करेंगे। सीधा तरफ करने के बाद इस तरह से हम हम अपने पाइपिंग को इस तरफ से पीछे ले जाएंगे, ठीक है। पाइपिंग वाला जो कपड़ा है वो पीछे ले जाएंगे, जिससे हमारा पाइपिंग आगे की तरफ दिखने लगेगा और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है वो पीछे की तरफ चल जाएगा। अब आप एक सूट से मैचिंग कपड़ा ले लीजिए, ठीक है, दो या ढाई इंच चौड़ा, उसे लेकर आप लंबाई आप टेन इंच रखिएगा। लेने के बाद आप क्या करिएगा, एक साइड जिस साइड Potli button नहीं लगा हुआ है उसके दूसरे साइड इस तरह से आप अंदर की तरफ कपड़े को फोल्ड करके रखिएगा। बैठा रखने के बाद इस तरह से आप उसके ऊपर बैठाकर सिलाई कर लीजिए। उसके बाद जब हम सिलते हुए आएंगे सीधा, उसके बाद हम इस तरह से एक तरफ जब बैठ जाएगा कपड़ा, उसके बाद हम क्या करेंगे, इस तरफ से अब हम घुमाएंगे अपने कपड़े को। घुमाने के बाद जब हमारा Potli button वाला कपड़ा है उसे हम उसके दूसरी तरफ अच्छे से बैठा लेंगे, ठीक है। बैठाने के बाद अंदर की तरफ जो एक्स्ट्रा वाला कपड़ा है वो उसके ऊपर हम बैठाएंगे, ठीक है। हमारा पाइपिंग छिपना नहीं चाहिए, पाइपिंग जो हमारा है दोनों साइड का वो दिखना चाहिए। अब इस तरह से बैठा कर इसके ऊपर हम सीधी सिलाई लगा लेंगे। बहुत ही आराम से सिलाई लगाइएगा, Potli button है थोड़ा सा दिक्कत होता है सिलाई लगाने में, लेकिन आप आराम से लगाइएगा तो अच्छे से आपका सिलाई लग जाएगा। इस तरह से लगाकर सिलाई निकाल लीजिए। अब इस तरह से आपका पाइपिंग के साथ पूरे नेक में पाइपिंग लग गया है और लगने के बाद आपका Potli button भी रेडी हो गया। अब हम डाट लगाएंगे। अपना डाट लगाने के लिए हम कंधे से, शोल्डर से इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे। शोल्डर के पास से हम उसके बाद फोल्ड करने के बाद हम सिक्स इंच पर निशान लगाएंगे। सिक्स इंच पर निशान लगाकर हाफ इंच का मार्जिन लेकर इस तरह से तिरछा शेप दे देंगे। शेप देने के बाद अब हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह से हम दोनों साइड दोनों साइड हम डाट अपना डाट का निशान लगाकर उस पर सिलाई कर लेंगे। अब दूसरी तरफ भी हम इसी तरह कंधे के पास से बीचों बीच शोल्डर के पास से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके सिक्स इंच का मार्क करेंगे। मार्क करने के बाद अब हम इसके ऊपर सीधी सिलाई इस तरह से तिरछे शेप में सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से हमारा फ्रंट पार्ट रेडी हो गया। फ्रंट पार्ट रेडी होने के बाद अब हम बैक पार्ट में भी इसी तरह डाट लगा लेंगे, जैसे सेम हम आगे में लगाए हैं। लगाने के बाद अब हम दोनों शोल्डर को जॉइंट करेंगे, ठीक है। दोनों पार्ट ले लीजिए फ्रंट और बैक का, और लेकर आप इसे इसका शोल्डर जॉइंट कर लीजिए। हाफ इंच का मार्जिन लेकर आप शोल्डर जॉइंट कर लीजिए दोनों। इस तरह से दोनों शोल्डर आप जॉइंट कर लीजिए, ठीक है। शोल्डर जॉइंट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, अपना आगे वाला पार्ट लेंगे। पार्ट लेने के बाद हम इस तरह से अपने फिटिंग का नाप लगाएंगे, ठीक है। हमारा बस्ट है छत्तीस इंच, तो उसका हाफ कितना हो जाएगा, अठारह इंच, ठीक है। अठारह इंच पर हम निशान लगाएंगे। उसके बाद हमारा वेस्ट कितना है, बत्तीस है, तो उसका हाफ हो जाएगा सोलह इंच, तो सोलह इंच पर हम इस तरह से निशान लगाएंगे, बीचों बीच से रख कर आप निशान लगाइएगा, ठीक है। और जो निशान लगाने के बाद अब आप इस तरह से सिलाई लगा लीजिए, सीधी सिलाई लगा लीजिए, दोनों तरफ दो दो सिलाई लगा लीजिए, ठीक है। एक अगर कभी टाइट हुआ तो आप एक खोल कर लूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से अब ऊपर का पार्ट आपका रेडी हो गया है। अब हम नीचे बॉटम को रेडी करेंगे। तो नीचे का पार्ट जो है वो हमारा एक तरफ क्या करेंगे, हम नीचे बॉटम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। हाफ इंच हम लेकर इस तरह से नीचे फोल्ड कर लेंगे पूरे में। अब नीचे का बॉटम फोल्ड करने के बाद हमारा जो ऊपर वाला पार्ट है ऊपर में हम चून बनाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम हल्का हल्का चून बना, इस तरह से ऊपर की तरफ ऊपर के पार्ट में आप पूरा पूरे में हल्का हल्का चून बना लीजिए, ठीक है। चून बनकर रेडी हो जाएगा। अब इसी तरह से दूसरा वाला पल्ला है जो आपका, उसको भी नीचे बॉटम फोल्ड करके आप चून बना लीजिए। अब दोनों चून वाला पार्ट को हम एक दूसरे के ऊपर मिलाएंगे, सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ रखेंगे, उल्टा वाला भाग उल्ट आगे की तरफ, ठीक है। रखने के बाद अब हमारा वेस्ट कितना है, सिक्सटीन इंच है, तो हमारा सिक्सटीन इंच पर हम इस तरह से हम नापेंगे। नापने के बाद एक एक इंच का साइड साइड में लूजिंग कपड़ा छोड़ते हुए हम सिक्सटीन इंच नाप कर इस तरह से निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद हम वहाँ पे दोनों तरफ हम निशान लगा लेंगे। लगाकर हम इस तरह से सिक्स इंच, ठीक है, जहाँ पर हम निशान लगाए हैं वहाँ पर हम सिक्स इंच नापेंगे, सिक्स इंच का निशान लगाएंगे, ठीक है। सिक्स इंच तक हमें सिलाई करना है, ठीक है, और बाकी कपड़ा नीचे का हमारा खुला रहेगा। सिक्स इंच तक आप इस तरह से मार्क कर लीजिए। उसके बाद फिर दोनों तरफ इस तरह से सिलाई लगा लीजिए। अब जो हमारा खुला हुआ है वहाँ पर हम चाक बनाएंगे। जैसे हम अपना कुर्ती का चाक बनाते हैं ठीक उसी तरह हम चाक बना लेंगे। अब इस तरह से हम नीचे की तरफ से जितना हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है वहाँ पे हम उसे हाफ अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इस तरह से हम दोनों तरफ चाक बना लेंगे। इस तरह से फोल्ड करते हुए आप सीधी सिलाई लगाते लगाते हुए आइए। लगाकर उसके बाद फिर हम यहाँ पर कोने पर लाकर जहाँ तक हमारा खुला हुआ है वहाँ तक लाकर हम रोक देंगे। रोकने के बाद अब हम दूसरी तरफ आ जाएंगे। दूसरी तरफ इस तरह से कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके दूसरी तरफ भी हम चाक बना लेंगे। जैसे हम सूट में चाक बनाते हैं ठीक सेम उसी तरह हमें इसमें चाक बनाना है। इस तरह से अब इस तरफ घूम जाइए। घूमने के बाद अब इस तरह से सीधी सिलाई लगा लीजिए। लगाने के बाद आपका एक साइड का आपका चाक रेडी हो जाएगा। इस तरह से चाक रेडी हो जाने के बाद अब आप क्या करिए, दूसरे साइड का भी चाक रेडी कर लीजिए, ठीक है। दूसरे साइड का भी आप इस तरह से देखिए कि कितना कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है, ठीक है। उसके बाद फिर इस तरह से उसे फोल्ड करिए, हाथ से प्रेस करके फोल्ड कर लीजिए। उसके बाद फिर हल्का सा कपड़ा अंदर की तरफ फोल्ड करके इस तरह से इस तरफ भी आप चाक बना लीजिए।
तो दोनों तरफ का चाक बनकर रेडी हो जाएगा। अब आप क्या करिए, इसे उल्टा कर लीजिए। अब आपका जो ऊपर वाला पार्ट है उससे बॉडी वाला पार्ट उसे उल्टा कर लीजिए। उल्टा करने के बाद अब आप यहाँ से कोने से जहाँ पर हमारा मार्जिन वाला कपड़ा है वहाँ से दोनों कपड़ा को मिलाइए, ठीक है। ऊपर वाला पार्ट और नीचे वाला चून वाला पार्ट दोनों को मिलाइए। सीधा वाला पार्ट अंदर की तरफ रहेगा, उल्टा वाला पार्ट बाहर की तरफ रखने के बाद आप इस तरह से मिलाते हुए पूरे में आपको ऊपर वाला बॉडी जॉइंट कर देना है। इस तरह से आपका ऊपर वाला पार्ट रेडी हो गया। अब आपका कुर्ती रेडी हो गया। बस अब आपको स्लीव्स लगाना है, ठीक है। स्लीव्स लगाने के लिए हम क्या करेंगे, जो स्लीव्स में हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा काटे थे हम, जो कम कपड़ा कम पड़ रहा था उसे हम दोनों तरफ जॉइंट कर लेंगे। जॉइंट करने के बाद हम इस तरह से हल्का सा शेप देंगे। इसमें शेप देने के बाद हम अब इसकी कटिंग कर लेंगे। उसके बाद फिर हम यहाँ से साइड से भी हल्का शेप दे देंगे। जैसे हमारा स्लीव्स का कटिंग है सेम इस तरह से शेप दे देंगे हम। शेप देकर कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद अब हम क्या करेंगे, जो चून वाला हमारा कपड़ा है उसे हम नीचे की तरफ एक साइड फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद हम एक साइड उसका एक साइड फोल्ड करेंगे और एक साइड हम हल्का हल्का चून बना लेंगे। पूरे कपड़े में आप हल्का हल्का चून बना लीजिए। इस तरह से चून बनाने के बाद हम अपना स्लीव्स लेंगे। स्लीव्स का सीधा वाला भाग की तरफ हम चून वाला कपड़ा को सीधा सीधा तरफ अंदर की तरफ करते हुए रखेंगे और रख कर हम इस तरह से बैठा लेंगे। बैठाकर सीधी सिलाई लगा लेंगे। सीधी सिलाई लगाने के बाद अब हम एक्स्ट्रा वाला मार्जिन वाला कपड़ा इस तरफ से सीधी तरफ देखते हुए हम एक उसके ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे, जिससे कि हमारा चून अच्छे से बैठ जाए। अब हम अपना सूट लेंगे, ठीक है, कुर्ती लेंगे। उसके बाद लेकर हम इस तरह से अपने स्लीव्स के पास फ्रंट पार्ट का शेप दे देंगे। शेप देने के बाद हम इस तरह से ऊपर से मिलाएंगे, जहाँ पर हमारा सूट का सिलाई वाला सिलाई वाला भाग है वहाँ पर अब देखेंगे कि हमारा स्लीव्स में कहाँ तक आ रहा है, वो कपड़ा मिल रहा है, ठीक है। तो उस तरह से हम मिलाकर इस तरह से हम निशान लगा लेंगे। लगाने के बाद पूरे नीचे तक निशान लगा लेंगे। लगाकर हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद अब हम स्लीव्स को अपने सूट में चढ़ाकर सिलाई कर लेंगे, ठीक है। इस तरह से मिलाकर अब अब अपने सूट में स्लीव्स को चढ़ा लीजिए। दोनों तरफ इसी तरह आप कर लीजिए। अब आपका कुर्ती रेडी हो जाएगा, ठीक है। चून वाला कुर्ती आपका रेडी हो जाएगा।
जो आपका ऊपर शोल्डर वाला पार्ट है वहाँ पर क्या करिए, आप इस तरह से आगे की तरफ से एक सिलाई लगा लीजिए, जिससे कि आपको शोल्डर वाला जो एक्स्ट्रा मार्जिन वाला कपड़ा वो अच्छे से बैठ जाएगा। अब आपका कुर्ती बनकर रेडी हो गया। ठीक है, Video थोड़ा सा उल्टा हो गया था इसलिए आपको कुर्ती देखने में उल्टा दिख रहा होगा। इस तरह से आपका कुर्ती रेडी हो गया है। देखिए यहाँ पे कमर के पास चून है और ये स्लीव्स के पास चून है। इस तरह से देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो आप भी इस तरह से अपना कुर्ती बना सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए सिक्स इंच का जो हम सिलाई दिए थे वहाँ पर, वहाँ से फिर नीचे तक खुला हुआ है। इस तरह से आपको आगे से देखने में ये बिल्कुल फ्रॉक के जैसा लगता है, लेकिन है ये कुर्ती। ये कुर्ती अभी बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड एंड फैशन में चली हुई है। I hope कि आपको Video अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। Thanks for watching.